अब जाग भी जाओ, समय हो गया, याद है न, अगले ही महीने अंतर विद्यालेई खेल प्रतियों गिता है, चलो उठो और अपने दोड़ने के अभ्यास के ले जाओ अमेत, तुम दिन पर दिन आलसी होते जा रहे हो, जल्द उठो बहुत ठका हुआ हूँ और नीन दा रही है, बस पांच मिनट और क्या रात में तुम्हारी नीन पूरी नहीं हुई? ये मोबाइल पर गेम खेल रहा होगा, इसलिए समय का ध्यान नहीं रहा होगा अमेत, अब थोड़ा जिम्मिदार बनो और अपने स्क्रीन टाइम पर नियंधरन रखो चलो फटा फट उठो अमेत, प्लीज दर्वाजा खोल दो अमेत, दर्वाजा क्यों नहीं खोलते? और तुम टीवी स्क्रीन के इतना नजदी क्यों बैठे हो? मैंने बताया था ना, इससे तुम्हारी आँखो पर बुरा सर पड़ेगा ठीक है मा अब फटा-फट तयार हो जाओ, तुम्हारी स्कूल बैन आने ही वाले होगी फिर से मेती के पराथे, मा कुछ और क्यों नहीं बनाती, जैसे छोले भटूरे गुड मॉर्निंग विद्ध्यार्थियों, आगे पढ़ने से पहले एक नजर देख ले कि हमने कल क्या पढ़ाई की इशा, कि तुम औसत बिकालने का फॉर्मिला बता सकती हो? मैं, मुझे नहीं आता अमित, प्लीज बोट पर लिखे सवाल को हल करके दिखाओ मैं, मेरा सिर्दर्द कर रहा है और ब्लैक बोट पर क्या लिखा है, मुझे दिखाई नहीं दे रहा है सिर्दर्द? आपने सुबह का नाश्टा किया था? नहीं मैं, स्कूल के लिए देर हो रही थी, तो सुबह के नाश्टे का समय ही नहीं मिला मुझे ये अच्छी बात नहीं है, आपके उमर के बच्चों को रोज सुबह का नाश्टा करना ज़रूरी है कल सुबह अपने माता पिता के साथ स्कूल के स्वास से केंदर में आना मैं डॉक्टर रवी से कह दूँगी कि वे आपनी जांच कर लें ठीक है मैम, थैंक यू गुड मॉर्निंग, कैसे हुआ मित? गुड मॉर्निंग डॉक्टर, इन दिनों मुझे सिर दर्द रहता है, सुस्ती भी रहती है, तका तका मैजूस करता हूँ कल मेरी मैथ टीचर ने मुझसे पूछा सिर दर्द, आपने सुबह का नाश्टा किया था? नहीं मैम, स्कूल के लिए देर हो रही थी, तो सुबह के नाश्टे का समय ही नहीं मिला मुझे ये अच्छी बात नहीं है अपनी रोज की दिन चर्या बताओ डॉक्टर, अमित फल और सबस्या नहीं खाता है, और अधिकतर फोन पर गेम खेलता रहता है हम, तो ये बात है अमित, किशोरा वस्था, शारीरिक और मानसिक विकास का सबसे महतोपून चरण है इसमें संतुलित आहार खाना जरूरी है आपको घर का बना भोजन खाना चाहिए और बाहर के भोजन से बचना चाहिए स्वस्थ खान पान में फल और सबजियों का होना जरूरी है क्यूंकि इन में विटमिन और मिनेरल्स पर्याप्त होते है मैं तो इसकी जीवन शैली से घबरा गई हूँ अंतर विद्यालेई खेल प्रतियोगिता में कुछ ही सब्ता बचे है आप रोजाना कसरत भी जरूर करो इससे पूरे दिन ताजगी और उर्जा बनी रहेगी स्क्रीन टाइम कम करो क्यूंकि बहुत जादा देखने से तुम्हारी आखों पर बुरा असर पड़ेगा और हमेशा सिर्दद रहेगा और सबसे बड़ी बात ये है कि अच्छी तरह से सोने से दिमाग बहतर कारे करता है इसलिए हमें बिना बाधा के कम से कम आठ घंटे सोना चाहिए धन्यवाद डॉक्टर साहब डॉक्टर, मैं अपनी जीवन शली सुधारने में पूरी मेहनत करूंगा और प्रतियोगिता के लिए मन लगा कर मेहनत करूंगा ये हुई ना बात मैं आपके पीटी टीचर से बात कर लूँगा गुद मॉर्निंग सर गुद मॉर्निंग अमिद डॉक्टर रवी ने आपके बारे में बताया कल सुभह स्कूल आओ हम एक स्वस्थ फिटनेस प्लान तयार करते हैं जी सर प्रतियोगिता में कुछ ही सप्ताह बचे हैं आपको कड़ी मेहनत करनी होगी सर मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा और आपको निराश नहीं करूंगा और दूसरा पुरस्कार अमित को जाता है अपने परिवार एवं अध्यापकों की सहायता और व्यायाम करनी की द्रण निष्ठा से अमित ने अपनी जीवन शैली को सुधारा तथा वो स्वस्थ और तंद्रुस्थ बन गया आपके कड़ी मेहनत और लगन का फल मिल गया लगातार कोशिश और जीवन शैली में अनुशासन से आप जरूर कामियाब होंगे और एक दिन विजेता बनोगे किशोर अवस्था में स्वस्थ आद्दों को बढ़ावा देना और युवापीडी को सेहत के खतरों से बचाने के लिए बेहतर कदम उठाना वयस्थ अवस्था में उन्हीं स्वास्थे समस्याओं से दूर रखने के लिए जरूरी है नियमित शारिरिक व्यायाम, चीनी, नमक और तेलिय खाद्य पदार्थ कम खाना तथा तंबाकों और शिराब से परहिस करना कई गेर संक्रामक रोगों जैसे रिदय रोग, कैंसर, सांस की बिमारी और मदुमेह से सुरक्षित रहने और इन बिमारियों को टालने में साहयक है साथी, लापटॉप, टीवी और मोबाइल का उपयोग यानी स्क्रीन टाइम प्रति दिन दो घंटे से अधिक नहीं हो योग और ध्यान से स्वास्थय बहतर होता है स्वास्थय के लिए बुरी आदतों को बदलने में दोस्तों, माता-पिता, शिक्षकों और किसी अन्यभरों से मन व्यक्ती की मदद ले